सूर्य क्रिया आपके सिस्टम को बाकी सौर मंडल के साथ ताल मेल में लाने का एक अध्भुत प्रयास है सूर्य नमस्कार मुख्य रूप से मनिपूर चक्र को सक्रिय करता है आपकी शारिरिक सेहत, मानसिक सेहत, आपकी आध्यात्मिक संभावना, सब कुछ इस से तैह होता है सूर्य क्रिया बुनियादी अभ्यास है सूर्य नमस्कार उसका सरल रूप है हट शब्द में ह याने सूर्य ठ याने चांद सूर्य और चांद के बिना कोई हट योग नहीं होता तो एतिहासिक रूप से क्योंकि मैं विद्वान नहीं हूँ पता नहीं लोगों ने पहली बार कब सूर्य नमस्कार नाम का इस्तमाल किया था पर अलग अलग जगहों में ये अभ्यास अलग अलग तरह से सिखाया जाता है मैं गलतियां नहीं बता रहा मैं कह रहा हूँ इसे अलग अलग जगहों में अलग अलग वजहों से जान बूच कर अलग अलग तरीकों से सिखाया जाता है आश्रम में मुझे लगता है लोग चार अलग अलग तरह के सूर्य नमस्कार का अभ्यास करते हैं मैं एक अलग तरह का सूर्य नमस्कार करता हूँ यानि पांच तरीके ज्यादतर इसे सूर्य नमस्कार कहते हैं क्यूंकि ये मुख्य रूप से मनिपूर्थ चक्र सक्रिय करने सिस्टम में गर्मी पैदा करने और समत प्राण या उश्मा बढ़ाने के लिए है सौर शब्द सिर्फ एक प्रतीक नहीं है मैं चाहता हूँ आप ये समझें कि धर्ती पर आप जो भी गर्मी महसूस करते हैं वो वाकई सूर्य से आती है जो कई तरीकों से कठी और मुक्त होती है या हाइड्रो कार्बन्स का रूप ऐसा इसलिए है क्योंकि वे सूर्य में पके हुए है अगर आप एक लखडी का टुकड़ा जलाते हैं तो सिर्फ सौर उर्जा बाहर आती है अगर सौर उर्जा हटा दी जाएं तो धर्ती ठोस बर्फ बन जाएगी शोद से पता चला है कि अठारा घंटों के समय में सारे समुद्र बर्फ बन जाएंगे अगर सूर्य अभी गायब हो जाए तो परसों सुभा तक सब कुछ ठोस बर्फ होगा कुछ भी तरल या लिक्विड नहीं बचेगा तो सब कुछ सौर उर्जा से चलता है शायद आप सोचें कि हम धर्मल या गैस से पावर पैदा कर रहे हैं नहीं सब कुछ सौर उर्जा से हो रहा है मुझे ये पक्का तो नहीं पता मैं इसकी बारी कियां जानना चाहूंगा पर अकेला उपवाद शायद अणों का तूटना हो सकता है ये सौर नहीं है और तब ही इसे सबसे प्रभावी और खतरनाक मना जाता है क्यूंकि उसमें इस सिस्टम की सामान्य ओर्जा भंडार का उप्योग नहीं किया जाता जो की सूर्य है जब हम सिस्टम में सूर्य को सक्रिय कर देते हैं तब शरीर दमकने लगता है अगर आपको कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो आम तोर पर सिस्टम में ज़्यादा बल्गम के रूप में प्रकट होती है सिर्फ नाक में ही नहीं हर जगा बल्गम बढ़ सकता है जो व्यक्ति सूर्य नमस्कार करता है उसके ग्लैंड से निकलने वाले स्राव और बल्गम के स्तर बहुत आसानी से संतुलित और ठीक रहते हैं इससे सिर्फ शारीरिक सेहत ही नहीं कई चीजें तै होती है आपकी शारीरिक सेहत, मानसिक सेहत, आध्यात्मिक संभावना सब कुछ इसी से तै होता है कि आप में कितनी सौर उर्जा या कहें की आपकी ग्रंथियों से निकलने वाले स्राव कितने संतुलित हैं अगर ग्रंथी स्राव थोड़े भी असंतुलित हों तो यहां बैठ कर सुनना भी बहुत मुश्किल होगा ध्यान या कुछ और करना तो दूर की बात है आपको अजीब महसूस होगा क्यूंकि केमिस्ट्री कमजोर हो जाएगी तो इसे संतुलित करने के लिए यह सबसे सरल और प्रभावी साधना है जब हम हट योगा स्कूल शुरू करेंगे तब हम एक खास तरह का अब भ्यास सिखाएंगे काफी कुछ सूर्य नमस्कार जैसा पर उसे सूरी क्रिया कहते हैं उसमें खास तरह से सांस लेना और दूसरी चीज़ें शामिल है सूरी क्रिया आपके सिस्टम को पूरे सौर मंडल के ताल मेल में लाने का एक अदभुत प्रयास है सूर्य नमस्कार और सूरी शक्ती ये दोनों अब्यास दूर के रिष्टिदार हैं अगर आप लोगों को बारीक चीज़े बताएंगे तो हर कोई नहीं समझेगा तो उन्हें थोड़ा सरल बनाया गया है अगर आप अपने और बड़े सिस्टम के बीच एक ताल मेल बना लेते हैं ये चोटा सिस्टम है और बड़ा सिस्टम सौर मंडल है अगर ये दो चीज़ें एक साथ हैं तो आपकी शारीरिक, मानसिक और सांसारिक खुशाली बिना प्रयास की होगी आप जो भी करेंगे वो अच्छे से होगा सूरी क्रिया बुनियादी अभ्यास है सूरी नमस्कार उसका सरल रूप है सूरी शक्ति को मानस्पेशियों और शरीर बनाने के लिए थोड़ा और सरल किया गया है उसकी प्रकृती कावी कसरती है वो एक पूरी एक्सेसाइज है उसके लिए कोई उपकरन जरूरी नहीं है आप किसी होटेल के कमरे में हूँ या जहां भी हूँ आप सूरी नमस्कार या सूरी शक्ति कीजिए आप खुद को बिलकुल फिट पाएंगे